आज हम Indian Penal Code 1860 का चैप्टर टू सेक्शन नंबर सिक्स से सिक्सटीन तक के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहली वीडियो में हमने Indian Penal Code के सेक्शन वन से फाइव तक के प्रोविज़न्स पढ़े थे। एक रिवीजन कर लेते हैं इससे पहले के सेक्शंस का। सेक्शन वन कहता है title and short extent of operation of this code. Section one कहता है कि इसका नाम Indian Penal Code है, ये संपूर्ण भारत में लागू है। जम्मू कश्मीर का अपना अलग आईपीसी है जिसे रणवीर पेनल कोड कहते हैं। सेक्शन सेकंड कहता है कि भारत में भारत की व्यक्ति भारत के व्यक्ति के द्वारा भारत में या भारत से पार कोई अपराध किया जाता है तो उसे आईपीसी के तहत पनिशमेंट दिया जाएगा। सेक्शन थ्री कहता है कि जो व्यक्ति भारत का नागरिक अगर विदेश में रहता है और विदेश में रह के वो अपराध कारित करता है तो उस पर आईपीसी के प्रोविज़न्स अप्लाई होंगे। सेक्शन फोर कहता है भारत में कोई भी अपना शिप है, प्लेन है जो कि India में रजिस्टर्ड है, क्रिमिनल किसी व्यक्ति के द्वारा अगर उस पर कोई ऑफेंस किया जाता है तो उसे आईपीसी के तहत दंडित किया जाएगा। सेक्शन फाइव कहता है कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का अगर किसी ऑफिसर, सेलर या सोल्जर के द्वारा कोई इम्यूनिटी और डिजर्शन किया जाता है तो आईपीसी उसमें कुछ इंटरफेयर नहीं करेगा। उनकी अपनी अलग प्रोसीडिंग्स होंगी जो नेवी, आर्मी या एयरफोर्स में लॉज में अप्लाई होती हैं। आज हम सेक्शन सिक्स के बारे में पढ़ेंगे। आईपीसी का जो सेक्शन सिक्स है वो ये कहता है general explanation, chapter two, IPC का चैप्टर टू जनरल एक्सप्लेनेशन, इसे इंटरप्रिटेशन क्लॉज भी कहते हैं। ये it is a key of the interpretation interpretation of whole code. ये पूरी आईपीसी में जो भी वर्ड्स यूज़ होंगे, टर्म्स यूज़ होंगी, जो भी एक्सप्रेशन होंगी, उन वर्ड्स का क्या यूज़ होगा पूरी आईपीसी में, इसके बारे में बताता है।
आईपीसी में जितने भी ऑफेंसेस होते हैं, सेक्शन 6 ये कहता है कि आईपीसी में जितने भी ऑफेंसेस हैं, पैनल प्रोविजंस हैं, इलिस्ट्रेशंस हैं, इनको डिस्क्राइब करता है। आईपीसी के सेक्शन 6 में तीन बातें सामने आती हैं। पहली ऑफेंसेस की डेफिनेशन, सेकंड पैनल प्रोविजंस क्या है वो बताता है, और इलिस्ट्रेशंस। इलिस्ट्रेशन का मतलब हो गया कि एग्जाम्पल, ऑफेंसेस से रिलेटेड कोई एग्जाम्पल दिया जाता है या पैनल प्रोविजंस के अकॉर्डिंग कोई एग्जाम्पल दिया जाता है, उसे इलिस्ट्रेशन की कैटेगरी में रखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे रेप है, सेक्शन 300 में रेप को डिफाइन किया गया है और सेक्शन 302 में पैनल प्रोविज़न दिया गया है कि जो व्यक्ति रेप करता है उसको क्या सज़ा मिलेगी। इसी तरह, सॉरी स्टूडेंट्स एक मिस्टेक हो गई, सेक्शन 300 मर्डर को डिफाइन करता है और सेक्शन 302 ये बताता है कि मर्डर करने वाले व्यक्ति को क्या पनिशमेंट मिलेगी। तो जो पैनल प्रोविज़न हो गए वो सेक्शन 302 में डिफाइन किए गए हैं और जो ऑफेंस की डेफिनेशन है वो सेक्शन थ्री में, सॉरी सेक्शन 300 में डिसाइड की गई है। इसी तरह सेकंड एग्जाम्पल है कि रेप का, आईपीसी का सेक्शन 375 रेप को डिफाइन करता है, जबकि जो इसका पैनल प्रोविज़न है वो 376 में है। इलिस्ट्रेशन में लॉ की जो लैंग्वेज होती है लीगल, वो काफ़ी टफ होती है, तो स्टूडेंट्स के एग्जाम्पल्स के मेथड से समझने में आसानी रहती है। तो जितने भी इलिस्ट्रेशंस होते हैं वो पैनल प्रोविजंस और ऑफेंसेस से रिलेटेड ही होते हैं। सेक्शन 6 ये कहता है कि आईपीसी में जितने भी ऑफेंस हैं, पैनल प्रोविजंस हैं और इलिस्ट्रेशंस हैं, उनके साथ साथ हमें जनरल एक्सेप्शन को ऑटोमेटिकली समझना होगा, जिसका उल्लेख आईपीसी के चैप्टर 4 से सेक्शन 76 एंड अबव में उसका प्रोविज़न है। फॉर एग्जांपल समझाते हैं, जैसे मर्डर है, आईपीसी के सेक्शन 300 में कोई व्यक्ति अगर मर्डर करता है और उसका पैनल प्रोविज़न दे रखा है सेक्शन 302 में, तो दोनों सेक्शनों में ये कहीं नहीं लिखा कि 7 साल से कम उम्र के बालक या 7 साल की <coughs> उम्र तक वाले बालक द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो उसके सज़ा का प्रावधान नहीं लिखा। लेकिन जनरल एक्सेप्शन में ये चीज़ लिखी हुई है कि सात सौ, सात साल के उम्र तक बालक वाल, बालक के द्वारा किया गया कोई अपराध अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा आईपीसी के तहत। तो जो अपन पूरे आईपीसी पढ़ते हैं उसमें जो ये जनरल एक्सपेक्शन के प्रोविज़न्स हैं उन्हें हमें बार-बार किसी सेक्शन में इनका उल्लेख नहीं किया जाएगा, ना ही वो लिखे होंगे। ये हमें ऑटोमेटिकली हमारे माइंड में रखना है कि जनरल एक्सप्रेशन में जो बातें लिखी हुई हैं वो ऑटोमेटिकली हर सेक्शन के साथ अप्लाई होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल आईपीसी के सेक्शन 379 में चोरी के लिए कहा गया है, तो अगर सात साल के बच्चे के द्वारा कोई चोरी की जाती है तो क्या वो अपराध की श्रेणी में मान जाएगी? आप अक्सर देखते होंगे कि छोटे बच्चे कभी मंदिर से पैसे उठा लेते हैं या स्कूल में बच्चे पढ़ने जाते हैं तो वो किसी फ्रेंड की पेन ले आए, पेंसिल ले आए, रबड़ ले आए, तो ये सब अपराध की श्रेणी में थोड़ी आता है, ना ही कोई रूल लिखा हुआ है या प्रोविज़न लिखा हुआ है आईपीसी में। तो ये आपको ऑटोमेटिकली समझना होगा कि सात साल के उम्र तक वाले बच्चों या उससे कम उम्र बच्चे के द्वारा अगर कोई अपराध किया जाता है तो उसका प्रोविज़न आईपीसी में नहीं है। सेकेंड एग्जाम्पल है जैसे पुलिस ऑफिसर है, पुलिस ऑफिसर बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है। अब किसी व्यक्ति ने कोई मर्डर कर दिया है तो आप ये सोचोगे कि कोर्ट ऑर्डर देगी तब जाके पुलिस ऑफिसर उस व्यक्ति को गिरफ्तार करेगा, जबकि ऐसा नहीं है। अगर पुलिस उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेता है तो अब पुलिस ऑफिसर के खिलाफ ट्रायल होगा, ये भी नहीं है। बात ये है कि ये कुछ पावर्स दे रखी हैं तो ये ऑटोमेटिकली पता है कि अगर किसी व्यक्ति के द्वारा अपराध किया गया है और पुलिस ऑफिसर को अगर अथॉरिटी दे रखी है या फिर आईपीसी में कुछ लॉज बना रखे हैं कि ये ये क्राइम है, उसमें डिफाइन किया गया है कि पुलिस ऑफिसर इन क्राइम्स पे किसी भी अभियुक्त को, क्रिमिनल को बिना न्यायालय के आदेश के गिरफ्तार कर सकती है। Section seven, senses of expression once explained. Section seven कहता है every person which is explained in any part of this code is used in every part of this code in conformity with the explanation. कहने का मतलब है सेंसेस ऑफ एक्सप्रेशन, इस पूरी आईपीसी में एक वर्ड को, जैसे गवर्नमेंट है, फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की डेफिनेशन आईपीसी में दे दी है, तो आईपीसी के जितने भी सेक्शन है 511 तक, तो उसमें जो सेक्शन में डेफिनेशन दी हुई है गवर्नमेंट की, वही गवर्नमेंट की पूरी डेफिनेशन आपको सारे सेक्शन पे अप्लाई करनी है। कहने का मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट का आईपीसी के सेक्शन 17 में गवर्नमेंट को डिफाइन किया गया है। गवर्नमेंट के अंदर हो गया स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट। तो आईपीसी के 511 तक जितने भी सेक्शन है, जहाँ किसी भी प्रोविज़न में या पेनल प्रोविज़न में या ऑफेंस में कहीं भी गवर्नमेंट वर्ड का यूज़ आया है तो आपको ऑटोमेटिकली ये मानना है कि जब सेक्शन 17 में गवर्नमेंट को एक्सप्रेस कर दिया है कि गवर्नमेंट का मतलब ये है, तो जितने भी सेक्शंस हैं उन सब में गवर्नमेंट का वही मीनिंग माना जाएगा जब तक कि कोई अलग से नोट नहीं दिया गया हो कि इस सेक्शन में गवर्नमेंट का मतलब ये है। Students आप लोग समझ गए? कहने का मतलब एक वर्ड को किसी एक सेक्शन में डिस, डिस, डिफाइन कर दिया तो उसे आगे किसी सेक्शन में डिफाइंड नहीं किया जाएगा। एक एक्सप्रेशन को किसी एक सेक्शन में समझा दिया गया तो आईपीसी में जितनी बार भी उसका या उस एक्सप्रेशन या उस वर्ड का यूज़ होगा तो उसका एक ही अर्थ होगा। जेंडर। आईपीसी का सेक्शन 8 कहता है the pronoun he and its derivatives are used of any person whether male or female. He and its derivatives का मतलब क्या होता है? कहने का मतलब ये है, ही का मतलब क्या है? जेंडर का, जेंडर में आप मेल और फीमेल दोनों आ गए। ही का मतलब यहाँ पे ही के स-, ही के साथ ही एंड इट्स ड्राइव में मतलब शी भी आ गया, हिज भी आ गया, हिम भी आ गया, हर भी आ गया। इनका एक ही मतलब। फॉर एग्जांपल है जैसे सीआरपी के सेक्शन 125 में मेंटेनेंस से रिलेटेड प्रोविज़न दिए हैं, तो उसमें लिखा हुआ है every person has to maintain his wife, parents and children. तो हिज का मतलब मेल और फीमेल दोनों के लिए ये यूज़ हो गया। कहने का मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं है कि जो पेरेंट्स को मेंटेनेंस दिया जाता है वो सिर्फ सन देगा, डॉटर की भी ड्यूटी है। अगर फीमेल किसी पेरेंट्स के द्वारा अपनी डॉटर पे मेंटेनेंस के लिए क्लेम करता है तो उस डॉटर का भी राइट बनता है कि वो अपने पेरेंट्स को मेंटेनेंस दे, अगर वो कैपेबल है, उसकी जॉब है और उसके माँ-बाप अगर अपना भरण पोषण करने में असमर्थ हैं। प्रेजेंट टाइम में सुप्रीम कोर्ट के कई जजमेंट्स आए हैं जिसमें कहा गया है कि मेंटेनेंस की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सन और डॉटर दोनों की ही है।
Section 9 number. Section 9 पूरी तरह सिंगुलर नंबर का मतलब section 9 unless the contrary appear from the context word importing the singular number and the word improving the plural number including the single number. Section 9 कहता है कि पूरी आईपीसी में कहीं भी सिंगुलर नंबर का मतलब प्लूरल नंबर माना जाएगा और प्लूरल नंबर का मतलब सिंगल माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैन, मैन जैसे किसी सेक्शन में मैन लिखा हुआ है तो उसका मतलब मैन भी होगा और मैंस भी होगा। तो मैंस का मतलब हो गया एक से अधिक। वुमेन लिखा हुआ है, वुमेन सिंगल लिखा हुआ है, और अगर वुमेन्स आ गया तो एक से अधिक वुमेन्स आ गए। सेक्शन 10 मैन एंड वुमेन को डिफाइन करता है। The word man denotes a male human being of an any age. The word women denotes a female women being of any age. कहने का मतलब ये है मैन अर्थात पुरुष, एज चाहे उसकी कुछ भी हो, एनी एज लिखा हुआ है, चाहे वो एक साल का हो, चाहे वह अठारह साल का हो, चाहे वो सिक्सटी इयर्स का हो, एट्टी इयर्स का हो या नाइन्टी इयर्स का हो। वुमेन, वुमेन के लिए भी ये चीज़ अप्लाई होती है, किसी भी एज की हो, चाहे वो सिक्स मंथ की हो, चाहे वो वन ईयर की हो, चाहे वो सिक्सटीन इयर्स की हो, चाहे एटीन की हो, ट्वेंटी की हो, फोर्टी की हो, एट्टी की हो, नाइन्टी की हो। एक एग्जाम्पल के हिसाब से समझते हैं। आईपीसी के सेक्शन 354 में सिक्स, अ, एक मेल पर्सन के द्वारा कुछ, अ, फीमेल के साथ गलत ऑफेंस किया जाता है, तो जो मेल है जिसने उस छः महीने के महिला के साथ या एक साल की महिला के साथ दुष्कर्म किया है, तो उस छः महीने की महिला के गार्जियंस जो केस करेंगे, केस कर सकते हैं उस क्रिमिनल पे। तो वो क्रिमिनल यह कह के नहीं बचेगा कि इस, ये तो छः महीने की थी तो मुझे सज़ा नहीं मिलनी जाएगी। आईपीसी में सेक्शन 10 में साफ लिखा हुआ है वुमेन का मतलब होता है किसी भी उम्र की, चाहे वो एक महीने की हो, चाहे आठ महीने की हो, चाहे आठ दिन की हो, तो वो इससे बच नहीं सकता, उस पर क्रिमिनल ट्रायल चलेगा। सेक्शन 11, सेक्शन 11 पर्सन को डिफाइन करता है।
The word person include any company or association or body of person, whether incorporated or not. Section 11 कहता है कि पर्सन शब्द के अंतर्गत हम तीन चीज़ों को पढ़ेंगे, कोई भी कंपनी, एसोसिएशन और बॉडी ऑफ पर्सन। जैसे अगर हम किसी भी कंपनी, एसोसिएशन या बॉडी ऑफ पर्सन पे केस करते हैं, केस कर सकते हैं और कंपनी है, एक किसी कंपनी पे अगर हमने केस किया तो इसका मतलब नहीं है कि वो पूरी कंपनी ही आएगी ट्रायल के लिए। कंपनी की तरफ से कोई भी एक रिप्रेजेंटेटिव आएगा और हम उस पर लीगल प्रोसीडिंग अप्लाई करेंगे। Section 12 public. The word public include any class of the public और एनी कम्युनिटी। पब्लिक को आईपीसी में डिफाइन किया गया है class of public. Class of public का मतलब हुआ ग्रुप ऑफ एडवोकेट्स। जैसे ग्रुप ऑफ एडवोकेट, अब आप बोलोगे कि ये पब्लिक का है, जब चार एक से अधिक या आठ दस पचास वकील एकदम इकट्ठे होते हैं तो वो एक पब्लिकली एक प्लेस पे इकट्ठे हुए हैं, तो वो एक ही कम्युनिटी की हैं, तो क्लास ऑफ पब्लिक में वो ग्रुप ऑफ एडवोकेट्स आ गए। ऐसे ही ग्रुप ऑफ डॉक्टर्स भी हो गया। अब सेकंड है एनी कम्युनिटी। एनी कम्युनिटी में आ गए अपने ब्राह्मण कम्युनिटी आ गई, जाट कम्युनिटी आ गई, राज कम्युनिटी आ गई। सेक्शन थर्टीन, सेक्शन थर्टीन को रिपील कर दिया गया है 1947 पे। Section 14, servant of government, any officer or servant appointed or employed in India under the authority of government. Section 14 कहता है कि India में कोई गवर्नमेंट सरकार द्वारा या जिस पे गवर्नमेंट ने जिस भी ट्रिब्यूनल को अथॉरिटी दे रखी है और वो सरकार के द्वारा अगर कोई व्यक्ति अपॉइंट किया जाता है तो वो सब पब्लिक सर्वेंट माने जाएँगे और सर्वेंट की कैटेगरी में आते हैं। गवर्नमेंट सर्वेंट यही होते हैं कि या तो गवर्नमेंट के द्वारा उसे अपॉइंट किया गया हो या कोई भी ट्रिब्यूनल हो गई या फिर किसी भी निकाय को अगर गवर्नमेंट ने ये अथॉरिटी दी है कि आप नंबर ऑफ ये स्टूडेंट नंबर ऑफ पर्सन्स को आप लोग आ, मतलब ये पावर, मतलब गवर्नमेंट ने ये पावर दी है किसी निकाय को, अथॉरिटी दी है गवर्नमेंट की तरफ से, जो प्राइवेट सेक्टर में कुछ सेमी गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं वो लोग एम्प्लॉयज़ को रखती हैं ना, तो वो उनके सर्वेंट हो जाते हैं।
Section 15 को रिपील हो चुका है British India. Section 16 government of India ये भी रिपील हो गया है। Thank you Students, आज का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है।